नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग 2 अक्टूबर 2022 के दैनिक क्विज की चर्चा करेंगे, जो कि आपके आगामी संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो आइए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत का हिस्सा है? तो दोस्तों, यहां पर यूनेस्को, जिसे UNESCO कहा जाता है, यानी United Nation Educational Scientific Cultural Organisation, इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है, जो कि सीन नदी के किनारे बसा हुआ है। दोस्तों, अब यह यूनेस्को की जो अमूर्त सांस्कृतिक विरासत ये क्या होती है? तो अमूर्त सांस्कृतिक विरासत, इसे हम जीवित सांस्कृतिक विरासत भी कहते हैं। यानी हमें अपने पूर्वजों से अनेक संस्कृति मिली है और पीढ़ी दर पीढ़ी ये आने वाली पीढ़ी को सौंपते जाते हैं। तो अमूर्त सांस्कृतिक विरासत ऐसी ही प्रथाएं हैं, अभिव्यक्तियां हैं, ज्ञान और कौशल हैं, जिन्हें समुदाय या समूह कह सकते हैं। तो इस तरह से समूह या कभी-कभी व्यक्ति अपनी सांस्कृतिक विरासत के हिस्से के रूप में पहचानते हैं। तो अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के तहत मौखिक परंपराएं होती हैं। कौन सी होती हैं? मौखिक परंपराएं, कला प्रदर्शन, सामाजिक प्रथाएं, अनुष्ठान और उत्सव कार्यक्रम, प्रकृति और ब्रह्मांड से संबंधित ज्ञान, अभ्यास, पारंपरिक शिल्प कौशल आदि होते हैं। तो दोस्तों, इसी उद्देश्य से साल 2003 में यूनेस्को द्वारा अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की शुरुआत हुई थी। तो वर्तमान में अगर देखा जाए तो भारत में कुल 14 अमूर्त सांस्कृतिक विरासतें हैं, जिसमें से अब यहां पर देख सकते हैं दिया है भरतनाट्यम, दुर्गा पूजा, मोहिनीअट्टम, रामलीला और योग। तो इसमें उत्तर क्या होगा? तो यहां पर देख सकते हैं दुर्गा पूजा भी अमूर्त सांस्कृतिक विरासत है और रामलीला भी है अमूर्त सांस्कृतिक विरासत, और यहां पर देख सकते हैं योग भी अमूर्त सांस्कृतिक विरासत है। तो दोस्तों, रामलीला को 2008 में इसको अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के तौर पर इसे देखा गया था और 2016 में योग को मिला था मान्यता और दुर्गा पूजा को 2021 में अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के तौर पर यूनेस्को में शामिल किया गया था। तो इस तरह से यहां पर उत्तर देख सकते हैं केवल 2, 4 और 5। तो इससे संबंधित यहां पर देख सकते हैं इंडियन एक्सप्रेस में आई हुई खबर है और इस समय दुर्गा पूजा यानी सितंबर और अक्टूबर में यह फेस्टिवल मनाया जाता है, खासकर सबसे अधिक यह पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं यह जो भी सांस्कृतिक विरासतें हैं 2008 में रामलीला जैसा कि मैंने बताया जो इसमें दिया गया है। इसी तरह से यहां पर देख सकते हैं कुंभ मेला को 2017 में दिया गया था और दुर्गा पूजा इन कोलकाता को इक्कीस में और 2016 में योग को इसमें डाला गया था। तो और भी यहां पर दिया है, इसे जरूर देखिएगा। अब बढ़ते हैं दूसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। ह्यूमनॉइड रोबोट ऑप्टिमस का विकास निम्नलिखित में से किस कंपनी द्वारा किया जा रहा है? अमेजॉन, फेसबुक, गूगल या टेस्ला? तो इसमें उत्तर होगा टेस्ला। तो दोस्तों एलन मस्क का नाम तो सुना ही होगा, उन्हीं की यह कंपनी है टेस्ला। तो यह एलन मस्क ने ऑप्टिमस नामक ह्यूमनॉइड रोबोट का एक प्रोटोटाइप प्रदर्शित किया है। दोस्तों यह इंसानों जैसा कार्य कर रहा है, इसके बारे में यही कहा जा रहा है। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं इस तरह से इससे संबंधित यह खबर आई हुई है। सैन फ्रांसिस्को यानी टेस्ला कंपनी किसकी है, इसके सीईओ हैं एलन मस्क। तो उन्होंने ही ह्यूमनॉइड रोबोट एक प्रोटोटाइप प्रदर्शित किया है। दोस्तों इसकी कीमत लगभग बीस हजार डॉलर तक हो सकती है। अब बढ़ते हैं तीसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। वंदे भारत 2.0 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है? इसका निर्माण रायबरेली की इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री में किया गया है। दोस्तों यह कथन गलत हो जाता है। दोस्तों इस नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का निर्माण चेन्नई की इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री में किया गया है, ना कि रायबरेली में। तो इस तरह से यह पहला कथन असत्य हो जाता है। दूसरा, यह देश की तीसरी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है जो मुंबई और गांधीनगर के बीच शुरू हुई है। दोस्तों इससे पहले जो पहली वंदे भारत एक्सप्रेस चली थी वाराणसी से दिल्ली तक चली थी। दूसरी दिल्ली से कटरा, जो कि वैष्णो देवी का दर्शन करने के लिए जाते हैं लोग, तो वह दिल्ली से कटरा दूसरी चली थी। और तीसरी है मुंबई और गांधीनगर के बीच में यह शुरू की गई है। तो दोस्तों इसमें ऑटोमेटिक फायर सेंसर, सीसीटीवी कैमरे, wifi internet, on demand entertainment content, viewing facility, तीन घंटे का बैटरी बैकअप और जीपीएस सिस्टम जैसी सुविधाएं दी गई हैं। तो यह तीसरा कथन भी सही है, अतः उत्तर क्या होगा? दो और तीन सही होगा। तो दोस्तों यह जो पिछली वंदे भारत एक्सप्रेस है उसकी तुलना में यह अधिक एडवांस है, इसीलिए इसको वंदे भारत 2.0 कहा जा रहा है। इस संस्करण के निर्माण में करीब 130 करोड़ रुपए की लागत आई है, जबकि जो पहली वंदे भारत बनी थी उसमें 115 करोड़ लागत आई थी। दोस्तों इसमें जो 80% मटेरियल लगा हुआ है वह स्वदेशी है। तो दोस्तों इससे संबंधित यहां पर देख सकते हैं इंडियन एक्सप्रेस में आई हुई खबर है। अब बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। बाघ अभयारण्य और राज्य दिया गया है। तो दोस्तों पहला इसमें दिया गया है कार्बेट बाघ अभयारण्य उत्तराखंड, यह एकदम सही है। कालागढ़ बाघ अभयारण्य यह मध्य प्रदेश में नहीं है, यह उत्तराखंड में ही है, क्योंकि Kalagarh tiger reserve is a part of Corbett National Park situated in Lansdowne region of Uttarakhand. तीसरा है पलामू बाघ अभयारण्य छत्तीसगढ़, यह भी गलत है, यह झारखंड में है। चौथा है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश, यह भी गलत है, यह बिहार में है। तो अतः सिर्फ केवल एक युग्म है जो सुमेलित है, तो उत्तर ए होगा।
इससे संबंधित देख सकते हैं द हिंदू में आई हुई खबर है, over 6000 trees illegally cut for tiger safari. तो दोस्तों कार्बेट रिजर्व के पास करीब 6000 से अधिक पेड़ पौधों को काट दिया गया है, जिससे कि पर्यावरण को नुकसान हो सकता है। तो यहां पर टाइगर सफारी परियोजना, जो कि हमारे देश के प्रधानमंत्री 2019 में जब उत्तराखंड गए हुए थे इस पार्क में, वहां पर पाखरू टाइगर सफारी परियोजना की घोषणा की थी हमारे देश के प्रधानमंत्री ने 2019 में। तब से इस पर कार्य चल रहा है। अब बढ़ते हैं दोस्तों 2020 में आए हुए प्रश्न की ओर। वेलेजली ने कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस लिए की थी? उसे लंदन में स्थित बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने ऐसा करने के लिए कहा था। वह भारत में प्राच्य ज्ञान के प्रति अभिरुचि पुनः जागृत करना चाहता था। वह विलियम कैरी तथा उसके सहयोगियों को रोजगार प्रदान करना चाहता था। वह ब्रिटिश नागरिकों को भारत में प्रशासन हेतु प्रशिक्षित करना चाहता था। यह कथन एकदम सत्य है। तो दोस्तों लॉर्ड वेलेजली एक ब्रिटिश राजनीतिज्ञ और औपनिवेशिक प्रशासक था। वह 1798 से लेकर के 1805 के बीच भारत के गवर्नर जनरल रहे हैं और बाद में ब्रिटिश कैबिनेट में विदेश सचिव के रूप में भी कार्य किया था। तो उन्होंने सहायक गठबंधन के सिद्धांत को पेश किया, जिसके तहत एक भारतीय शासक को अपने सशस्त्र बलों को भंग करना पड़ा और अपने क्षेत्र में ब्रिटिश सेना को स्वीकार करना पड़ा। तो भारत में ब्रिटिश क्षेत्रों को 1800 के दशक में बहुत विस्तार हुआ और तो दोस्तों ब्रिटिश अधिकारियों को भारतीय भाषाओं और उनके ऊपर बेहतर प्रशासन करने के लिए भारत के लोगों की संस्कृति सिखाई गई और यही कारण था कि कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई। और अब बढ़ते हैं आज के Fact of the Day में हम बात करेंगे टोकनाइजेशन। तो यह इंडियन एक्सप्रेस में आई हुई खबर है, यहां पर आप देख सकते हैं। तो 1 अक्टूबर से यानी कल से भारतीय रिजर्व बैंक के कार्ड ऑन फाइल टोकनाइजेशन मानदंड लागू हो गए हैं, जिसका उद्देश्य कार्ड लेन देन की सुरक्षा और उसकी सुरक्षा में सुधार करना है। तो अब ऑनलाइन या मोबाइल ऐप के माध्यम से की गई किसी भी खरीदारी के लिए व्यापारी भुगतान एग्रीगेटर और पेमेंट गेटवे महत्वपूर्ण ग्राहक क्रेडिट और डेबिट कार्ड विवरण जैसे 3 अंकों का सीवीवी जो होता है, ध्यान रखेंगे, जैसे हमेशा कहा जाता है कि अपना सीवीवी शेयर ना करें और समाप्त तिथि को सहेज नहीं पाएंगे। तो इस तरह से यह टोकनाइजेशन है क्या? तो टोकनाइजेशन किसी भी संवेदनशील डाटा को गैर संवेदनशील डाटा में बदलने की एक प्रक्रिया है और इस टोकन के इस्तेमाल से कोई भी ग्राहक अपनी थर्ड पार्टी ऐप यानी क्यूआर कोड या पॉइंट ऑफ सेल या कॉन्टैक्टलेस पेमेंट कर सकेंगे। दोस्तों टोकनाइजेशन मुख्यतः दो प्रकार का होता है। पहला है फ्रंट एंड टोकनाइजेशन और दूसरा है बैक एंड टोकनाइजेशन। जहां तक फ्रंट एंड टोकनाइजेशन की बात है तो फ्रंट एंड टोकनाइजेशन का निर्माण उपभोक्ता के द्वारा किया जाता है, जिसमें अपनी मूल पहचान को छिपाकर डिजिटल रूप में उपयोग किया जाता है। और इस टोकन की सबसे बड़ी समस्या यह है कि उपयोगकर्ता को डिजिटल रूप से साक्षर होना और तकनीकी रूप से शिक्षित होना चाहिए, क्योंकि उन्हें टोकन की आवश्यकता क्यों होगी और ऑनलाइन इसे कैसे बनाया जा सकता है, इसका ज्ञान होना चाहिए। वहीं अगर हम दूसरा बैक एंड टोकनाइजेशन की बात करते हैं तो बैक एंड टोकनाइजेशन का प्रयोग तब किया जाता है जब पहचानकर्ता अन्य विधि के द्वारा अपने टोकन को दूसरों के साथ साझा करते हैं और अपने मूल पहचान को दूसरे तक जाने से रोकते हैं तथा अपने डेटा को सुरक्षित करते हैं, और यह ऑटोमेटिकली यूजर के आइडेंटिफिकेशन को छुपाकर टोकन को क्रिएट करता है और उसके आइडेंटिफिकेशन को प्रोटेक्ट करते हुए आगे बढ़ाता है। टोकनाइजेशन कैसे कार्य करेगा? तो यह किसी भी यूजर को टोकन सिस्टम के लिए कार्ड प्रोवाइडर कंपनी के एक रिक्वेस्ट करना होगा, जिसके बाद यूजर्स के कार्ड की सारी डिटेल यूजर के मोबाइल या टेबलेट के आइडेंटिफिकेशन से एक टोकन जनरेट हो जाता है और इस टोकन को जनरेट होने के बाद वह कंपनी उसे अपने कस्टमर के साथ शेयर करेगी और जिसके द्वारा वह कस्टमर उस सुविधा का इस्तेमाल कर सकेंगे। तो टोकन सेवा का लाभ उठाने के लिए ग्राहक से कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। पहले कार्ड टोकन की सुविधा केवल इच्छुक कार्ड धारकों के मोबाइल फोन और टैबलेट के लिए ही उपलब्ध थी। इसके बाद टोकन की मात्रा में वृद्धि के साथ आरबीआई के उपभोक्ता उपकरणों जैसे लैपटॉप, डेस्कटॉप, पहनने योग्य कलाई की घड़ियां, इंटरनेट ऑफ थिंग्स उपकरणों को शामिल करने के लिए टोकन के दायरे का विस्तार करने का निर्णय लिया है। तो दोस्तों, इससे टोकनाइजेशन से सेफ्टी कैसे बढ़ेगी? तो टोकन कार्ड की यह व्यवस्था शुरू होने के बाद किसी भी कार्ड धारक को अपने कार्ड की डिटेल थर्ड पार्टी ऐप्स के साथ शेयर नहीं करनी पड़ेगी और यही आरबीआई ने निर्णय लिया है। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण पहल है आरबीआई की। तो दोस्तों, इससे टोकन युक्त कार्ड जो लेन देन को सुरक्षित माना जाता है, क्योंकि यह लेन देन प्रसंस्करण के दौरान वास्तविक कार्ड विवरण व्यापारी के साथ साझा नहीं किया जाता है। तो वास्तविक कार्ड डेटा, टोकन और अन्य प्रासंगिक विवरण अधिकृत कार्ड नेटवर्क द्वारा सुरक्षित मोड में संग्रहित किए जाते हैं। और टोकन जो अनुरोधकर्ता प्राथमिक खाता संख्या, जिसे पैन नंबर कहा जाता है, या कोई अन्य कार्ड विवरण संग्रहित नहीं कर सकता। और पहले क्या होता था, इसको करना पड़ता था। जैसे मान लीजिए कि रेलवे की बुकिंग कर रहे हैं, फ्लाइट की बुकिंग कर रहे हैं, तो उसमें आपको सिर्फ सीवीवी बताना होता था और तुरंत उसके बाद आपका पेमेंट कट जाता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि उससे क्या हो सकता है, असुरक्षित रह सकता है, आपके आपके मोबाइल के द्वारा या उस सीवीवी अगर किसी को जानकारी हो जाती है तो उससे ट्रांजैक्शन किया जा सकता है। नहीं, पहले क्या था, वो कंपनियों के पास आपका डेटा रहता है। अभी अमेजन पे आप कोई सामान मंगाते हैं तो उसमें सीधे सीवीवी नंबर मांगता है। तो ये सुविधाएं अब हटेंगी और इससे क्या होगा कि आपके कार्ड की सुरक्षा बढ़ेगी। अब आज के महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों के लिए है दोस्तों। पहला प्रश्न है, अमूर्त सांस्कृतिक विरासत क्या है और भारत की कितनी अमूर्त सांस्कृतिक विरासतें यूनेस्को की सूची में शामिल हैं? दूसरा प्रश्न है, लॉर्ड वेलेजली भारत में कब से कब तक गवर्नर जनरल था एवं उसने क्या-क्या कार्य किए? तो इस तरह से आज का अंक यहीं समाप्त करते हैं। आशा करता हूं कि आज का भी वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।